चलिए दोस्तों फटाफट इस पे जुड़ जाइए। गलती से कैंसिल हो गया था, हमसे हाथ चला गया था कैंसिल पे। चलिए सॉरी दोस्तों, फटाफट सभी विद्यार्थी जुड़ जाएं। चलिए ज़्यादा टाइम ना घुमाते हुए क्लास शुरू किया जाता है। चलिए कुछ विद्यार्थी लिंक भेज देंगे सभी व्हाट्सएप पे अपना इस लिंक को भेज देंगे, फटाफट विद्यार्थी जुड़ जाएंगे। और क्लास शुरू होने से पहले आप लोग कोशिश कीजिएगा कि आप ही लोग व्हाट्सएप ग्रुप जो बना उस ग्रुप में आप लोग शेयर लिंक को शेयर कर दीजिएगा। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी जुड़े और क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है भाई। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी आंसर देंगे। हंड्रेड क्वेश्चन तक हो चुका था, हंड्रेड वन क्वेश्चन नंबर आज चल रहा है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा गेज प्रयोग करने का एक फायदा है। ऑप्शन आपका सामने है, समय की बचत, उत्पाद में वृद्धि, समय की बचत और उत्पाद में वृद्धि दोनों, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। चलिए बहुत ही लाजवाब और शानदार सभी विद्यार्थी का आंसर आ रहा है। फटाफट सभी विद्यार्थी जुड़ेंगे और आप लोग क्लास शुरू होने से पहले आप लोग ही लिंक को शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप पे, जो कि ग्रुप बना है उस ग्रुप में जिसमें कि सभी विद्यार्थी को पता लगे और सब क्लास टाइम पे अपने हाजिर हो जाएं। चलिए आप लोग प्रतिदिन शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। चलिए फटाफट बताएंगे क्या राइट आंसर। बहुत ही लाजवाब सभी विद्यार्थी का। अशाक, आकाश गोप, आशीष बोल रहे, कुलदीप। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब और शानदार भाई आप लोग का जवाब, बहुत ही लाजवाब। ऑप्शन नंबर सी, समय की बचत और उत्पाद में वृद्धि दोनों हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा गेज प्रयोग करने का एक फायदा है? गेज का प्रयोग का फायदा है यही समय की बचत होता है और उत्पाद में वृद्धि होता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि बेलनाकार कार्यखंड के किसकी पिच जांच के लिए प्लेन रिंग गेज का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, बाह्य व्यास यानी आउटसाइड, और दूसरा है आंतरिक व्यास, तीसरा है भार और लंबाई। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्वेश्चन को और ऑप्शन को पढ़िए और बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। बेलनाकार काटखंड के किसकी जांच के लिए प्लेन रिंग गेज का प्रयोग किया जाता है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन, शानदार क्वेश्चन। रजत बेरा, आकाश गोप, चलिए ओम प्रकाश कुमार, अमरेश पाल, सभी विद्यार्थी आंसर दे रहे हैं। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। क्लास शुरू होने से पहले आप लोग सभी विद्यार्थी लिंक जरूर शेयर कर देंगे व्हाट्सएप ग्रुप में, जो व्हाट्सएप ग्रुप बना है भाई। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन। बेलनाकार काटखंड के किसकी जांच के लिए प्लेन रिंग गेज का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे।
बहुत ही लाजवाब सभी का भाई, सभी का लाजवाब answer. Option number A outside diameter यानी बाह्य व्यास। जिन जिन विद्यार्थियों ने बाह्य व्यास आउटसाइड डायमीटर लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर। फटाफट सभी विद्यार्थी देंगे आंसर भाई। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वाशर का एक प्रकार है? वाशर का प्रकार पूछ रहा है भाई। चलिए ऑप्शन आपका सामने है, spring washer, tab washer, fibre washer, ये सभी। क्या राइट आंसर होगा? बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन, सभी का आंसर आना चाहिए। लाजवाब क्वेश्चन भाई। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। जितने भी टेक्निकल की तैयारी करने वाला विद्यार्थी हैं, ITI की तैयारी करने वाला विद्यार्थी हैं, सभी विद्यार्थी जुड़ेंगे और आंसर देंगे। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी आंसर देंगे। बहुत ही लाजवाब रजत बेरा, कुलदीप, एमडी शाहिद राजा, आकाश गोप, अमरेश पाल, निरंजन कुमार। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। सुरेंद्र पटेल, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही लाजवाब भाई। ऑप्शन नंबर डी सभी, यानी वाशर पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन वाशर का एक प्रकार है। तो स्प्रिंग वाशर भी हमारा होता है, टैप वाशर भी होता है और फाइबर वाशर भी होता है। तीनों हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर, इसलिए ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है सभी, तो हमारा सभी करेक्ट आंसर राइट आंसर को दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि चित्र में दर्शाए गए नट के प्रकार को पहचानिए। ये कौन सा नट है भाई, पहचान करना है। चलिए पहला ऑप्शन है कैसल नट, विंग नट, वर्गाकार नट और ऑप्शन नंबर डी में दिया इनमें से कोई नहीं। चलिए क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। <coughs> आपको एग्जाम में भी फिगर वाला क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन होता है, इसके वजह से आपको एग्जाम ऑनलाइन एग्जाम में भी क्वेश्चन को ऊपर नीचे कर करके आपको देखना पड़ेगा दोस्तों। चलिए पहले से हैबिट बना लिए सही विद्यार्थी। क्या राइट आंसर होगा? बहुत ही लाजवाब भाई, बहुत ही लाजवाब। रजत बेरा, आकाश गोप, आशुतोष राव, शाहिद, कुलदीप, सुरेंद्र, चलिए बहुत लाजवाब। राजू, चलिए रंजू, चलिए रंजू जी है नाम, निरंजन, निरंजन, चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब भाई सभी का आंसर, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही लाजवाब, जबरदस्त तैयारी। Option number A castle nut, जिन जिन विद्यार्थियों ने कैसल नट लिए हैं ऑप्शन नंबर ए लिए हैं, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर। बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे इसको भाई। बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन, शानदार क्वेश्चन, सारा क्वेश्चन ये सब है। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कोऑर्डिनेट मेजरिंग मशीन का संवेदी हिस्सा है जो माप के लिए आवश्यक विभिन्न मापदंडों के संवेदन के लिए जिम्मेदार होता है। ऑप्शन आपका सामने है स्ट्रोक, प्रोब, कैमरिंग, सॉफ्टवेयर। क्या राइट आंसर होगा? चलिए क्वेश्चन को आप बढ़िया तरीके से हिंदी इंग्लिश में जिनको जो पढ़ना है पढ़ लीजिए।
निम्नलिखित में से कौन कोऑर्डिनेट मेजरिंग मशीन का संवेदी हिस्सा है जो माप के लिए आवश्यक विभिन्न मापदंडों के संवेदन के लिए जिम्मेदार होता है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन आपका सामने है, स्टॉक, प्रोब, कैमरिंग, सॉफ्टवेयर। क्या राइट आंसर होगा? चलिए बहुत ही लाजवाब कुलदीप, आशुतोष, बहुत ही लाजवाब भाई, बहुत ही लाजवाब सभी का, सभी का लाजवाब आंसर ऑप्शन नंबर बी। जिन जिन विद्यार्थियों ने प्रोब लिए हैं उनका correct answer right answer option number B probe, correct answer right answer है। चलिए बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन, सभी विद्यार्थी का आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर बी, सभी ऑडियंस का ऑप्शन बी लिया हुआ है, करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों प्रोब याद रखिएगा। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अगला क्वेश्चन है सी ए डी में सी से क्या अभिप्राय है, यानी सी का मतलब क्या होता है। सी ए डी अगर रहता है तो उसमें किसी का भी पूछ सकता है, सी का भी पूछ सकता है, ए की भी पूछ सकता है, डी का भी पूछ सकता है। उसमें अभी जो क्वेश्चन पूछा है करंट में, सी से क्या अभिप्राय है, कंप्यूटर, कॉपी, कोऑर्डिनेट, कॉम्बिनेट। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन, शानदार क्वेश्चन है। सब TECHNICAL EXAM में, सेल्फ हेड, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, जितने भी सब एग्जाम में क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तों, इसलिए याद रखिएगा। ITI पास करना नहीं, ITI पास करने के बाद जॉब भी लेना है, इसके लिए तैयारी करना बहुत जरूरी होगा, बिना पढ़े कुछ नहीं होगा। चलिए इसलिए सभी विद्यार्थी तैयारी करते रहिए, हमारा काम है तैयारी करवाना आप लोग को। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब भाई, सुरेंद्र पटेल, अमरेश पाल, आशुतोष राव, आकाश गोप, राजेश, ओम प्रकाश, रजत बेरा, चलिए कुलदीप, एमडी शाहिद, चलिए राज, रंजू, बहुत लाजवाब, बहुत सुरेंद्र पटेल, बहुत ही लाजवाब भाई। चलिए option number A computer, C का मतलब होता है computer, option number A computer जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर। बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे। Option number A correct answer right answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे, अगला क्वेश्चन है कि टू डी में ड्राइंग करते समय आप किस अक्ष के साथ काम नहीं करते हैं। ऑप्शन आपका सामने है, एक्स के साथ, वाई के साथ, जेड के साथ या ऑल ऑफ दीज के साथ, किसके साथ काम नहीं करते हैं। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। टू डी में ड्राइंग करते समय आप किस अक्ष के साथ काम नहीं करते हैं। चलिए सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। चलिए बहुत ही लाजवाब सभी विद्यार्थी का आंसर, सुरेंद्र पटेल। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा।
टू में ड्राइंग करते समय आप किस अक्ष के साथ काम नहीं करते हैं? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएँगे क्या राइट आंसर होगा। Option number C, option number C के साथ भाई नहीं करते हैं। क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, टू में ड्राइंग करते समय जो है आप किस अक्ष के साथ काम नहीं करते हैं? तो जेड अक्ष हमारा ड्राइंग में जो होता है जेड नहीं होता है, एक्स और वाई जो हमारा होता है उस पर काम होता है, एक्स से भी काम होता है और वाई पे भी काम होता है। जेड हमारा नहीं होता इसलिए जेड पे काम नहीं होता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। याद रखिएगा, जिन जिन विद्यार्थियों को गलत हुआ सुधार करेंगे और याद करेंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अर्ध ठोस स्नेहक है? ऑप्शन आपका सामने है, ग्रेफाइट, ग्रीज, कैस्टर ऑयल और लॉर्ड ऑयल। चलिए फटाफट बताएँगे क्या राइट आंसर होगा। क्वेश्चन पढ़ लीजिए आप बढ़िया तरीके से। निम्नलिखित में से कौन सा एक अर्ध ठोस स्नेहक है? यानी ऑप्शन आपका सामने है, graphite, grease, castor oil, lard oil. क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएँगे क्या राइट आंसर होगा। देखिए दिखा दे रहा हूं मैं, आप देख लीजिए पूरा ऑप्शन को भी, क्या राइट आंसर होगा। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। चलिए सभी विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए, क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब, ओम प्रकाश, राजेश कुमार, मोनिका बलियारे, अमरेश पाल, बहुत लाजवाब, बहुत लाजवाब भाई। ऑप्शन नंबर बी ग्रिज, जिन जिन विद्यार्थियों ने ग्रिज लिए हैं, ऑप्शन नंबर बी लिए हैं, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है। चलिए जिनका जिनका गलत हो रहा सुधार करेंगे और याद करेंगे। इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अगला क्वेश्चन है कि शीतलक का प्रयोग करने का क्या उद्देश्य है? ऑप्शन आपका सामने है, कटिंग उपकरण और कार्यखंड को ठंडा करना, कमरे को ठंडा करना, प्रचलक को ठंडा करना, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। शीतलक ऑप्शन दिया हुआ है हमारा, शीतलक को प्रयोग करने का क्या उद्देश्य है, ऑप्शन दिया हुआ है। चलिए क्वेश्चन को, ऑप्शन को पढ़िए और बताइए क्या राइट आंसर होगा। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे शीतलक का प्रयोग करने का क्या उद्देश्य है। शीतलक मीन्स क्या होता है? ठंडा होता है भाई, क्या उद्देश्य होता है? चलिए यानी कमरे को ठंडा करना, ऑप्शन नंबर क्वेश्चन है कटिंग उपकरण और कार्यखंड को ठंडा करना, कमरे को ठंडा करना, प्रचलक को ठंडा करना, इनमें से कोई नहीं। चलिए सभी विद्यार्थी लाजवाब, चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। Option number A correct answer right answer दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए कटिंग उपकरण और कार्यखंड को ठंडा करना, उसी के लिए शीतलक का प्रयोग किया जाता है। कटिंग उपकरण और कार्यखंड को ठंडा करना हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है।
चलिए सॉरी दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, डोंट डिस्टर्ब में तो क्या होगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बेयरिंग का उपयोग है? ऑप्शन आपका सामने है, सॉफ्ट को सहारा देना, अलाउ सॉफ्ट को स्वतंत्र रूप से चलने की अनुमति देना, रगड़ने की क्रिया को कम करना। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे निम्नलिखित में से कौन सा बेयरिंग का उपयोग है। ऑप्शन आपका सामने है, सॉफ्ट को सहारा देना, सॉफ्ट को स्वतंत्र रूप से चलने की अनुमति देना, रगड़ने की क्रिया को कम करना, ये सभी। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही लाजवाब भाई सभी विद्यार्थी का, सभी विद्यार्थी का बहुत लाजवाब आंसर ऑप्शन नंबर डी। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर डी लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर, यानी ऑल ऑफ these. Soft को सहारा देना, सॉफ्ट को स्वतंत्र रूप से चलने की अनुमति देना, रगड़ने की क्रिया को कम करना, ये सभी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा बेयरिंग का कृत्रिम पदार्थ नहीं है? ऑप्शन आपका सामने है, नायलॉन, टेफ्लॉन, पित्तल, प्लास्टिक। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन सा बेयरिंग का कृत्रिम पदार्थ नहीं है? ऑप्शन आपका सामने है, नायलॉन, टेफ्लॉन, पित्तल, प्लास्टिक। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। चलिए बहुत लाजवाब। निम्न में कौन सा बेयरिंग का कृत्रिम पदार्थ नहीं है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी, जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर सी लिए हैं पित्तल, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन सा बेयरिंग का कृत्रिम पदार्थ नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी पित्तल हमारा नहीं है। Option number C correct answer right answer. जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर सी लिए उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है। बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि तरल पदार्थ के भंडारण स्थान को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? स्ट्रेनर, रिजर्वायर, प्लग, सिलेंडर। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा।
तरल पदार्थ के भंडारण स्थान को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? काटने के बाद भी जो है ना, तरल पदार्थ के भंडारण स्थान को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ऑप्शन आपका सामने है। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। स्ट्रेनर, रिजर्वायर, प्लग, सिलेंडर। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। मिल जाएगा। ये क्वेश्चन समाप्त होने के बाद इसका पीडीएफ मैं दे दूंगा। जिस दिन लास्ट क्लास होगा उस दिन आपको पीडीएफ इसका मैं कर दूंगा, डाल दूंगा लिंक में। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी रिजर्वायर। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर बी लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी तरल पदार्थ के भंडारण स्थान को कहा जाता है रिजर्वायर। ऑप्शन नंबर बी जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि न्यूमेटिक्स का अध्ययन किससे संचालित सिस्टम में से संबंधित है? ऑप्शन आपका सामने है, हवा, पानी, तेल, बिजली। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। न्यूमेटिक्स का अध्ययन किससे संचालित सिस्टम से संबंधित है? ऑप्शन आपका सामने है, हवा, पानी, तेल, बिजली। फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। चलिए सभी विद्यार्थी का बहुत ही लाजवाब आंसर आ रहा भाई, बहुत ही लाजवाब। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे न्यूमेटिक्स का अध्ययन से संचालित सिस्टम में संबंधित है, हवा, पानी, तेल, बिजली। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। न्यूमेटिक्स का अध्ययन से संचालित सिस्टम से संबंधित है। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। ऑप्शन नंबर बी न्यूमेटिक्स का अध्ययन से संचालित सिस्टम संबंधित है पानी। ऑप्शन नंबर बी। चलिए ऑप्शन नंबर बी जिन जिन विद्यार्थियों ने लिया उनका correct answer right answer option number B. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि लुब्रिकेटिंग ऑयल की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता उसकी होती है क्या? श्यानता, भौतिक स्थिरता, रासायनिक स्थिरता, संक्षारण के विरुद्ध प्रतिरोध। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताइएगा क्या राइट आंसर होगा। लुब्रिकेटिंग ऑयल की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता उसकी होती है, क्या होती है? श्यानता, भौतिक स्थिरता, रासायनिक स्थिरता, संक्षारण के विरुद्ध प्रतिरोध। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे।
चलिए सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। श्यानता, भौतिक स्थिरता, रासायनिक स्थिरता, संक्षारण के विरोध प्रतिरोध। चलिए बहुत लाजवाब, बहुत ही ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, श्यानता। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर ए लिया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर श्यानता, option number A correct answer right answer. चलिए option number A correct answer right answer. चलिए रजत भेरा सभी का, एमडी शाहिद राजा सभी का, राधा सकेत। चलिए चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि कोई भी कार्य का नियंत्रण प्रणाली जो तरल का प्रयोग संचारण द्रव की तरह करती है वो किसके रूप में जाना जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, द्रव चालित प्रणाली, वायवीय प्रणाली, यांत्रिक प्रणाली, विद्युतीय प्रणाली। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। कोई भी कार्य का नियंत्रण प्रणाली जो तरल का प्रयोग संचारण द्रव की तरह करती है किसके रूप में जाना जाता है? ऑप्शन आपका सामने है। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। द्रव सं द्रव चालित प्रणाली, वायवीय प्रणाली, यांत्रिक प्रणाली, विद्युतीय प्रणाली। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब। सुभद्रा पटेल, आशुतोष राव, कुलदीप, राम यादव, राधा सकेत। चलिए बहुत लाजवाब, बहुत ही लाजवाब भाई। ऑप्शन नंबर ए द्रव चालित प्रणाली। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर ए लिया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है द्रव चालित प्रणाली, option number A correct answer right answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सामग्री प्रहस्तन उपकरण है? ऑप्शन आपका सामने है। चलिए बताइए क्या राइट आंसर होगा। क्रेन, कन्वेयर, क्रेन और कन्वेयर दोनों, इनमें से कोई नहीं। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा सामग्री प्रहस्तन उपकरण है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। चलिए सही विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए। बहुत ही लाजवाब शानदार भाई, सही विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए। चलिए बहुत लाजवाब। ऑप्शन नंबर सी क्रेन और कन्वेयर दोनों। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर सी लिए उनका correct answer right answer. Crane और कन्वेयर दोनों जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर। बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे। इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग टेपर की जांच करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, बॉल और roller gauge, feeler gauge, wire gauge, micrometer. चलिए क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग टेपर की जांच करने के लिए किया जाता है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन को, ऑप्शन को अपने तरीके से पढ़िए और समझिए और आंसर दीजिए फटाफट। सभी विद्यार्थी, क्या राइट आंसर होगा? निम्नलिखित में से किसका उपयोग टेपर की जांच करने के लिए किया जाता है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। सभी विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए, क्या राइट आंसर होगा? फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही लाजवाब भाई। कुलदीप, रजत बेरा, पवन, आशुतोष, आशीष, चलिए शाहिद, सुभद्रा, वासुदेव, चलिए बहुत लाजवाब, बहुत ही लाजवाब भाई। ऑप्शन नंबर ए बॉल और रोलर गेज। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर ए बॉल और रोलर गेज लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर। बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे भाई। चलिए बॉल और रोलर गेज याद रखिएगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस मात्रा को कोन गेज ब्लॉक की सहायता से मापा जा सकता है? ऑप्शन आपका सामने है, भार, कोण, गहराई, लंबाई। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस मात्रा को कोन गेज ब्लॉक की सहायता से मापा जा सकता है? ऑप्शन आपका सामने है, भार, कोण, गहराई, लंबाई। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। चलिए सभी विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए, क्या राइट आंसर होगा? फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब भाई, सभी का, सभी का बहुत लाजवाब आंसर, सभी का लाजवाब तैयारी। ऑप्शन नंबर बी कोन। जिन जिन विद्यार्थियों ने एंगल कोन लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी में है कोन, एंगल। चलिए निम्नलिखित में से किस मात्रा को कोन गेज ब्लॉक की सहायता से मापा जा सकता है? तो एंगल कोन, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि आकृति में दर्शाए गए उपकरण को पहचाने। इस फिगर को बताना है, उपकरण दिया हुआ, फिगर दिया हुआ है, इस फिगर को पहचानना है भाई। Plug gauge, vernier caliper, micrometer, sine bar. क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। इस फिगर को पहचानिए, कौन सा फिगर है? बहुत ही लाजवाब कुलदीप, आशुतोष, चलिए रजत बेरा, अमरेश पाल, रजत, राधा सकेत, चलिए बहुत ही लाजवाब कुलदीप, बहुत ही लाजवाब भाई। Option number D sine bar. जिन जिन विद्यार्थियों ने option number D sine bar लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों आशीष गुप्ता। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे सर मेरा नाम। चलिए हाँ भाई आशीष गुप्ता बताइए आंसर फटाफट। Option number D sine bar correct answer right answer दोस्तों। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि साइन बार का उपयोग कार्य पर आधारित होता है, यानी कौन से कार्य पर आधारित है साइन बार का उपयोग? ऑप्शन आपका सामने है, त्रिकोणमितीय, बीजगणितीय, ज्यामितीय, सांख्यिकीय। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा।
आशीष गुप्ता, चलिए सरवन, वासुदेव, राज, चलिए राधा, राजेश, असवदन, लाइक। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी आंसर देंगे, क्या राइट आंसर होगा? साइन बार का उपयोग किस कार्य पर आधारित होता है? बहुत ही लाजवाब है सभी का, बहुत ही लाजवाब आंसर, सभी का लाजवाब आंसर। त्रिकोणमितीय, जिन जिन विद्यार्थियों ने त्रिकोणमितीय लिए हैं, ऑप्शन नंबर ए लिए हैं, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों त्रिकोणमितीय, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अगला क्वेश्चन है कि डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किस कार्य में किया जाता है? डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किस कार्य में किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, सॉफ्टों की समानांतरता की जांच करने के लिए, छिद्रों की केंद्रीकरण की जांच करने के लिए, समतलता समतलता और समानांतरण के लिए, सपोर्ट सतहों की जांच करने के लिए, ये सभी। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किस कार्य में किया जाता है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किस कार्य में किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। चलिए बहुत ही लाजवाब सभी का, बहुत ही लाजवाब, option number D correct answer right answer दोस्तों। यानी डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग किस कार्य में किया जाता है? तो सॉफ्टों की समानांतरता की जांच के लिए, छिद्रों के केंद्रीकरण की जांच के लिए और सम-, समतलता और समानांतरता के लिए, सपोर्ट सतहों की जांच के लिए। ये हमारा तीनों करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों, यानी सभी हमारा ऑप्शन नंबर डी जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका प्रयोग बहु उत्पादन में जॉब को स्थान निर्धारित करने के लिए करने और टूल को गाइड करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, गेज, हाउसिंग, जिग, फिक्सचर। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग बहु उत्पादन में जहां जॉब को स्थान निर्धारित करने और टूल को गाइड करने के लिए किया जाता है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। गेज, हाउसिंग, जिग, फिक्सचर। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे।
बहुत ही लाजवाब भाई, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही लाजवाब सभी का। ऑप्शन नंबर सी, जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर सी जिग लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, option number C right answer. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि फिक्सचर एक उत्पादन यंत्र है, फिक्सचर एक उत्पादन यंत्र है जो कि वर्कपीस को पकड़ता है, वर्कपीस को लॉकेट करता है, वर्कपीस को पकड़ता और लॉकेट करता है, न तो वर्कपीस को पकड़ता और न ही लॉकेट करता है। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। फिक्सचर एक उत्पादन यंत्र है जो कि क्या करता है भाई? ऑप्शन आपका सामने है। वर्कपीस को पकड़ता है, वर्कपीस को लॉकेट करता है, वर्कपीस को पकड़ता है एवं लॉकेट करता है, न तो वर्कपीस को पकड़ता न ही लॉकेट करता है। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है भाई। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। ऑप्शन नंबर सी, जिन जिन विद्यार्थियों ने वर्कपीस को पकड़ता एवं लॉकेट करता लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। जिन जिन विद्यार्थियों ने वर्कपीस को पकड़ता एवं लॉकेट करता लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिग का एक प्रकार है? Flat jig, channel jig, box jig, ये सभी। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा जिग एक प्रकार का है? ऑप्शन आपका सामने है, flat jig, channel jig, box jig या सभी। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। चलिए बहुत लाजवाब सभी का भाई, कुलदीप, विकास, आशुतोष राव, चलिए रंजू, अमरेश पाल, चलिए फटाफट आशुतोष राव, बहुत विकास अहिरवार, फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। ऑप्शन नंबर डी, जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर डी लिए उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर, यानी सभी फ्लैट जिग, चैनल जिग और बॉक्स जिग तीनों हमारा यह एक जिग का प्रकार है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, सभी हमारे इसमें से करेक्ट आंसर राइट आंसर है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि प्रेस पर कार्य करते समय दुर्घटना से बचाव का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? चलिए ऑप्शन आपका सामने है, बहुत तेजी से कार्य करता है, प्रेस और कार्य के स्थान से संबंधित सुरक्षा नियमों का पालन करना, अपने तरीके से कार्य करना, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? चलिए क्वेश्चन मैं फिर से एक बार पढ़ देता हूँ। प्रेस पर कार्य करते समय दुर्घटना से बचाव का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। चलिए ऑप्शन मैं आपके सामने करता हूँ।
चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब भाई सभी का, बहुत ही लाजवाब। कुलदीप, अमरेश, आशुतोष, चलिए एमडी शाहिद, विकास, अमरेश, आशुतोष राव, बहुत ही लाजवाब। Option number B correct answer right answer दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी प्रेस और कार्य के स्थान से संबंधित सुरक्षा नियमों का पालन करना जिन विद्यार्थियों ने लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। Option number B correct answer right answer है। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा डाई का एक प्रकार है? निम्नलिखित में से कौन सा डाई का एक प्रकार है? Progressive die, inverted die, compound die, ये सभी। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब शानदार क्वेश्चन भाई। चलिए बहुत लाजवाब, बहुत लाजवाब भाई, बहुत लाजवाब। ऑप्शन नंबर डी, जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर डी लिए हैं ऑल ऑफ these यानी सभी, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा डाई का प्रकार है? तो प्रोग्रेसिव डाई भी होता है, इन्वर्टेड डाई भी होता है, कंपाउंड डाई भी, तीनों हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी में दिया ऑल ऑफ these, तो तीनों हमारा सही है आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि चित्र में दर्शाए गए शक्ति संचरण साधन को पहचाने। ऑप्शन आपका सामने है गियर, क्लच, कपलिंग, बेल्ट। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। चित्र में दर्शाए गए शक्ति संचरण साधन को पहचाने। चित्र में जो हमारा दर्शाया गया है इस शक्ति को पहचानना है, कौन सा है भाई? गियर का है, क्लच का है, कपलिंग का है, बेल्ट का है। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही लाजवाब भाई। महिपाल, अमरेश, रंजू, कुलदीप, शाहिद, आशुतोष, चलिए अश्वदन, चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब। ऑप्शन नंबर ए गियर, जिन जिन विद्यार्थियों ने गियर लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चित्र में दर्शाया गया शक्ति संचरण साधन जो हमारा है यह गियर का है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा ब्रेचिंग का एक प्रकार है? ब्रेचिंग का प्रकार पहचानना है। आंतरिक ब्रेचिंग, पशु प्रकार, पुश प्रकार ब्रेचिंग, मॉडुलर प्रकार ब्रेचिंग, ये सभी। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। क्वेश्चन को ऑप्शन को पढ़िए और बताइए निम्नलिखित में से कौन सा ब्रोचिंग का एक प्रकार है? आंतरिक ब्रोचिंग, पुश प्रकार ब्रोचिंग, मॉडुलर प्रकार ब्रोचिंग या सभी। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा।
अश्वदन, कुलदीप, विकास, शाहिद, चलिए बहुत लाजवाब, सुभद्रा, आशुतोष, चलिए सभी विद्यार्थी, महिपाल, रजत बेरा, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही लाजवाब, आशुतोष राव, बहुत ही लाजवाब भाई। ऑप्शन नंबर डी, जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर डी यानी ऑल ऑफ these, आंतरिक ब्रोचिंग, पुश प्रकार ब्रोचिंग, मॉडुलर प्रकार ब्रोचिंग, जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक परिष्कृत परिचालन है? ऑप्शन आपका सामने है, ड्रिलिंग, मिलिंग, टर्निंग, लैपिंग। चलिए बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा एक परिष्करण परिचालन है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे, ड्रिलिंग, मिलिंग, टर्निंग, लैपिंग। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब और शानदार क्लास भाई। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। आप लोग क्लास शुरू होने से पहले लिंक को शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप पे, जिससे कि सभी विद्यार्थी के पास लिंक चला जाए और क्लास में वो भरपूर लाभ लें। फिर व्हाट्सएप पे जितना से ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग लिंक को शेयर कीजिएगा, क्लास शुरू होने से पहले शेयर कर दीजिएगा सभी विद्यार्थी। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब, ऑप्शन नंबर डी लैपिंग। निम्नलिखित में से कौन सा एक परिष्करण परिचालन है? तो लैपिंग, ऑप्शन नंबर डी। जिन जिन विद्यार्थियों ने लैपिंग लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया का उपयोग लौह और अलौह धातुओं के बारे के परिष्करण के लिए किया गया है? ऑप्शन आपका सामने है, वम्फिंग, मिलिंग, होनिंग और ऑप्शन नंबर डी में है टर्निंग। चलिए बताइए क्या राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया का उपयोग लौह और अलौह धातुओं में बोर के परिष्करण के लिए किया जाता है? चलिए ऑप्शन आपका सामने है, वम्फिंग, मिलिंग, होनिंग, टर्निंग। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। चलिए सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। क्वेश्चन को और ऑप्शन को पढ़िए और बताइए क्या राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया का उपयोग लौह और अलौह धातुओं के बारे में परिष्कृत के लिए किया जाता है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे।
चलिए बहुत ही लाजवाब, ऑप्शन नंबर सी होनिंग। जिन जिन विद्यार्थियों ने होनिंग लिए हैं, ऑप्शन नंबर सी लिए हैं, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों honing, option number C honing हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। मुकेश शर्मा, कुलदीप कुमार, चलिए शाहिद, बहुत ही लाजवाब। इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मापन उपकरण है? रेती, स्टील रूल, खुरोचक, ये सभी। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब शानदार क्वेश्चन है, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है भाई। निम्नलिखित में से कौन सा एक मापन उपकरण है? चलिए किससे हम लोग मापन कर सकते हैं, किससे हम लोग मेजरिंग कर सकते हैं? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे, सभी विद्यार्थी बताएंगे भाई क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही लाजवाब है। स्टील रूल से हम लोग क्या करते हैं, मापते हैं। चलिए option number B steel rule जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे देखिए क्या बोलता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक अलौह धातु है? ढलवा लोहा, पिटवा लोहा, स्टील, एल्युमिनियम। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन एक अलौह धातु है? ढलवा लोहा, पिटवा लोहा, स्टील, एल्युमिनियम। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। बहुत ही जवाब मुकेश शर्मा, कुलदीप, आशुतोष राव, रजत बेरा, चलिए अश्वदन लाइक। चलिए फटाफट सौरभ प्रजापति, महिपाल, कैलाश चंद साइनी। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। राधा साकेत। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब भाई, बहुत ही लाजवाब। एल्युमिनियम, जिन जिन विद्यार्थियों ने एल्युमिनियम लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों एल्युमिनियम। निम्नलिखित में से कौन सा एक अलौह धातु है? तो एल्युमिनियम, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। अगला क्वेश्चन है, यदि आप सीएडी में निरपेक्ष निर्देशांक का प्रयोग जीरो जीरो आरंभिक बिंदुओं से रेखा बनाने के लिए करते हैं और इसके बाद एक्स अक्ष पर आठ इकाई और वाई अक्ष पर बाईं इकाई के लिए रेखा बनाते हैं तो आप दूसरे बिंदु पर बिंदु पर कहाँ प्रवेश करेंगे? चलिए ऑप्शन आपका सामने है, चलिए फटाफट बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। एट से five, five eight, zero eight, zero five, क्या राइट आंसर होगा? यदि आप सीएडी में निरपेक्ष निर्देश का प्रयोग जीरो या फिर जीरो आरंभिक आरंभिक बिंदु से रेखा बनाने के लिए करते हैं और इसके बाद एक्स अक्ष पर एट इकाई और वाई अक्ष पर फाइव इकाई के लिए रेखा बनाते हैं तो आप दूसरे बिंदु पर कहाँ प्रवेश करेंगे? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा।
ऑप्शन नंबर ए, जिन जिन विद्यार्थियों ने एट और फाइव लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, एट और फाइव, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि बड़े बेयरिंग जैसे बड़े वक्र सतह का स्क्रैप किया जाता है, किस प्रकार का स्क्रैप पर का आप चुनाव करेंगे? ऑप्शन आपका सामने है, spot scraper, hard round scraper, Shri square scraper, bull nose scraper. चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। बड़े बेयरिंग जैसे बड़े वक्र सतह का स्क्रैप किया जाता है, किस प्रकार का स्क्रैपर का आप चुनाव करेंगे? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है भाई। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी लाइक करते जाएंगे, सभी विद्यार्थी लाइक करते जाएंगे। आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन को बढ़ाता है, जिससे कि मैं और आपके लिए बेहतर करने के लिए सोचता हूँ दोस्तों। और चैनल पे जितने भी नए विद्यार्थी होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ, कोई भी नोटिफिकेशन अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उस लोग उसका लाभ ले सके दोस्तों। चलिए सभी विद्यार्थी लाइक करते जाएंगे, क्या राइट आंसर होगा? चलिए बहुत ही लाजवाब, बहुत ही लाजवाब है सभी का, बहुत ही लाजवाब। Option number D bull nose scraper. जिन जिन विद्यार्थियों ने option number D bull nose scraper लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए आरेख में ड्रिल के एंगल we को क्या कहते हैं? ये जो हमारा एंगल बी से जो दर्शाया हुआ है उसको क्या इस नाम से जानते हैं? Cutting lip angle, lip clearance angle, chisel edge angle, point angle. चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। क्वेश्चन को ऑप्शन को पढ़िए और बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। नीचे दिए गए आरेख में ड्रिल के एंगल बी को क्या कहते हैं? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। Option number B lip clearance angle जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, lip clearance angle, option number B हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है। बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे जिनका जिनका गलत हो रहा है। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए आरेख में तीन टेपों के सेट में एक टेप दिखाया गया है, यह है क्या है भाई? एक तीन टेप में से एक को दिखाया गया है, ये कौन सा है? Taper tape, plug tape, bottoming tape, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? चलिए क्वेश्चन को ऑप्शन को पढ़िए और समझिए, फटाफट बताइए क्या राइट आंसर होगा। सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। नीचे दिए गए आरेख में तीन टेप में से एक टेप दिखाया गया है, यह कौन सा टेप है? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। Taper tape, plug tape, bottoming tape. चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे।
सभी विद्यार्थी का आंसर आना चाहिए भाई, सभी विद्यार्थी का। नीचे दिए गए आरेख में तीन टेप रहता है, तीनों टेप में से एक सेट में एक टेप दिखाया गया है, ये कौन सा टेप है? Taper tape, plug tape, वाटमिंग टेप, इनमें से कोई नहीं। चलिए ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं होगा भाई। Option number D correct answer right answer दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर। बाकी विद्यार्थी आप सुधार करेंगे और याद करेंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अगला क्वेश्चन है कि मृदु इस्पात पित्तल जैसे मृदु मटेरियल की ग्राइंडिंग करते समय ग्राइंडिंग व्हील के कटिंग पॉइंट के बीच वेज का पिच बनाने की प्रवृत्ति होती है, इसे कहते हैं, क्या कहते हैं? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या कहते हैं। ऑप्शन आपका सामने है, loading, glazing, embedding, to it. चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। मृदु इस्पात पित्तल जैसे मृदु मटेरियल की ग्राइंडिंग करते समय ग्राइंडिंग व्हील की कटिंग पॉइंट के बीच वेज का चिप बनाने की प्रवृत्ति होती है, इसे कहते हैं, क्या कहते हैं भाई? लोडिंग, ग्लेजिंग, एम्बेडिंग, ट्रूइंग। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। <clears throat> सभी विद्यार्थी बताएंगे, बहुत ही लाजवाब भाई, बहुत ही लाजवाब। चलिए लोडिंग ऑप्शन नंबर ए, जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर ए लिया उनका correct answer right answer loading. Option number A जिन जिन विद्यार्थियों ने लिया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए। चलिए जिनका जिनका गलत हो रहा अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अगला क्वेश्चन है कि आर्क शुरू करने के दो मेथड नीचे दिए गए हैं, वे मेथड क्या है? चलिए फिगर को बढ़िया तरीके से आप देख लीजिए, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। फिगर को आप बढ़िया तरीके से देख लीजिए। रजत वेरा 113 रॉन्ग, ठीक है देख लूंगा मैं उसको, टेंशन लेने का जरूरी नहीं है, फिर से मैं एक बार देख लूंगा और आप लोग का कमेंट बॉक्स में या फिर कम्युनिटी टैब में मैं देख करके क्लियर करके आपको डाल दूंगा। चलिए आपकी बात से मैं सहमत हूँ, देखूंगा जरूर। चलिए आर्क शुरू करने के दो मेथड नीचे दिए गए हैं, वे मेथड क्या हैं? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। सभी विद्यार्थी बताएंगे। फिगर को आप लोग देख लीजिए, मैं ऑप्शन दिखाता हूं आपको।
Sweep method, tip method, scrape method, tap method, sweep method, tap method, scrape method, tip method. क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएँगे क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी, जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर बी लिए उनका correct answer right answer. Option number B हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। स्क्रैप मेथड और टैप मेथड। क्वेश्चन था कि आर्क शुरू करने के दो मेथड नीचे दिए गए हैं, वो मेथड कौन कौन है? दोनों हमारा वर्क करके दिखाया गया है, वो दोनों मेथड पूछा गया है। तो पहला हमारा है, पहला हमारा है स्क्रैच मेथड और टैप मेथड। चलिए ऑप्शन नंबर बी, जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर है। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि नीचे आरेख में किस प्रकार का वेल्ड ज्वाइंट दिखाया गया है? नीचे आरेख में किस प्रकार का वेल्ड ज्वाइंट दिखाया गया है? ऑप्शन आपका सामने है, butt joint, corner joint, edge joint, T joint. चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएँगे। आज टेन क्वेश्चन मैं नहीं कराऊंगा, वन फोर्टी तक ही कराऊंगा, इसलिए कॉल बहुत ज़्यादा आ रहा है। देखता हूँ मैं कॉल करके क्या भाई इतना ज़बरदस्ती फ़ोन कर रहे हैं, जबकि कॉल डिस्टर्बेंस मैं हटा दिया था, फिर भी पता नहीं क्यों कॉल ढुक रहा है। चलिए दोस्तों बताइए क्या राइट आंसर होगा। फिफ्टी तक क्लास लेने वाला था, वन हंड्रेड फिफ्टी तक, लेकिन फोर्टी तक ही लूँगा। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। इससे क्या होता है कि कॉल क्लास लेने में बहुत डिस्टर्बेंस आ जाता है, बोलने का कुछ बुलाएगा कुछ, तो गलत रिस्पॉन्स आप लोग के साथ जाएगा। चलिए क्या राइट आंसर होगा फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। Option number C edge joint. जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर सी लिए उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, option number C edge joint. चलिए option number C edge joint correct answer right answer दोस्तों। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि नीचे आरेख में वेल्ड ज्वाइंट में दो दोष दिखाया गया है, वे दोष क्या है? ऑप्शन आपका सामने है भाई, दो दोष दिखाया गया है, पहला और दूसरा, यानी ए और बी, दोनों में दोष बताना है, क्या है दोष? ऑप्शन आपका सामने मैं दिखा देता हूं। अपूर्ण मिश्रण, अंडरकट, अपूर्ण मिश्रण, क्रेटर, अपूर्ण भेदन, अंडरकट या फिर अपूर्ण भेदन, क्रेटर। क्या राइट आंसर होगा? चलिए ऑप्शन आपका सामने है और क्वेश्चन आपका सामने है भाई। क्वेश्चन में सीधा कुछ नहीं है, नीचे दिखाया है वेल्ड में ज्वाइंट में दो दोष दिखाया गया है, दोनों में कौन सा दोष है वो आपको बताना है। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा। आज का लास्ट क्वेश्चन भाई, चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे। चलिए बहुत ही लाजवाब, कुलदीप, संदीप कुमार, सुभद्रा, राजत, वेरा। चलिए फटाफट सभी विद्यार्थी बताएंगे क्या राइट आंसर होगा।
चलिए सही विद्यार्थी ऑप्शन नंबर ए अपूर्ण मिश्रण और अंडरकट, अपूर्ण मिश्रण अंडरकट, ऑप्शन नंबर ए जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। बाकी विद्यार्थी अपना सुधार करेंगे और याद करेंगे। दोनों फिगर को हमारा पहचान करना था जिसमें क्या त्रुटि है। ये देखिए क्वेश्चन हमारा है कि नीचे आरेख में वेल्ड ज्वाइंट में दो दोष दिखाया गया है, वे दोष क्या हैं? तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों, अपूर्ण मिश्रण और अंडरकट जिन जिन विद्यार्थियों ने लिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए आज का इतना ही क्लास समाप्त करते हैं। <coughs> बाकी क्लास में नेक्स्ट क्लास में अगले दिन आप लोग को लूँगा। थैंक यू, बाय बाय, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों। चलिए थैंक यू सभी को, थैंक यू, थैंक यू सभी को, थैंक यू भाई। सभी विद्यार्थी लाइक करते जाएंगे और कमेंट जरूर कीजिएगा कैसा क्लास रहा। आपसे मैं प्रतिदिन बोलता हूं कि आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। और क्लास शुरू होने से पहले जो मैं नोटिफिकेशन जारी करता हूं आप लोग व्हाट्सएप पे सभी विद्यार्थी नोटिफिकेशन सेंड कर दीजिएगा अपने अपने कॉलेज में अपने अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि आपके दोस्तों को भी लाभ मिल सके। चलिए थैंक यू दोस्तों, बाय, जय हिंद जय भारत दोस्तों।